हेलो दोस्तों, स्वागत है TECHNICAL HUB के चैनल पर। तो TECHNICAL HUB आपके लिए एक और न्यू वीडियो लेकर आए हैं। तो आज हम उनके लिए वीडियो लेकर आए हैं तो जिसको फ़ाइल बनाने आती है, डिज़ाइंस तैयार करने आते हैं, लेकिन उनको ये नहीं पता कि हमें इंग्रेविंग के लिए किस फॉर्मेट में एक्सपोर्ट करना है और ये नहीं पता कि हमें कट के लिए किस फॉर्मेट में एक्सपोर्ट कर, किया जाता है। तो आज हम इस वीडियो में बताने वाले हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, हम वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम अपने मशीन का, लेज़र मशीन का software चालू कर लेंगे। और जिसने भी हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें, जिससे कि हमारी आने वाली वीडियो पे आपको नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। जैसा कि हमारा software जो है लेज़र मशीन का वो चालू हो गया है। अब मैं आपको दिखा देता हूँ इस software में कौन-कौन सी फाइल सपोर्ट कर सकती है, कौन-कौन सा फॉर्मेट जो सपोर्ट कर सकता है। तो इंपोर्ट में करके आप क्लिक करोगे तो आपको नीचे दिखा देगा ऑल सपोर्ट्स में कि ये आपकी M D R, M M D और सारी ये जो लिखी हुई है वो आपकी सारी ही सपोर्ट करेगी। जैसे कि आपको मैं एक, एक चीज़ दिखा देता हूँ, एक रेक्टेंगल बना के, जैसे कि एक रेक्टेंगल बना के सेव करता हूँ, वो आपकी उसमें भी दिखा देगा कि आपको कौन-कौन से फॉर्मेट में सेव कर सकते हो आप। जैसे एम एम डी दिखा रहा है, एम डी आर दिखा रहा है, P L T, J P G, B M P और डब्ल्यू एम एफ और ई एम एफ, ये तीनों ये जो दिखा रहा है ये पाँचों छः वो आपको इसमें फॉर्मेट में एक्सपोर्ट कर सकते हो और फॉर्मेट ये सपोर्ट कर देगा। तो वापस से एक बार मैं दिखा देता हूँ आपको जो ये फाइल्स हैं जो सपोर्ट करने की फॉर्मेट है, तो ये सभी आपको सपोर्ट करेगा। लेकिन कट के लिए आपका प्लोटर फाइल जैसे पी एल टी लिखा हुआ है वो आपकी फॉर्मेट में ले लेगा, सपोर्ट करेगा, आपको एक्सपोर्ट करनी है उस फॉर्मेट में। और भी इंग्रेविंग के लिए आपको विंडोज़ बिटमैप दे रखा है, बाकी जेपीजी में भी हो जाता है लेकिन वो क्लैरिटी नहीं रहती, वो सारी स्मूथिंग पूरी लो हो जाती है, रेजोल्यूशन लो हो जाता है इमेज का। आपके लिए नॉर्मल बीएमपी इंग्रेविंग के लिए और कट आपका पीएलटी के लिए। तो जैसा कि हम एक फ़ाइल तैयार करके दिखा देते हैं आपको, जैसे कि हमने एक, एक और बना लेता हूँ, डुप्लीकेट कर लेता हूँ इसको। जैसा कि इसको मैं थोड़ा सा बड़ा करके एक कीचन बना लेता हूँ। अब मैं इसको कंबाइन कर दूँगा और इसके अंदर मैं एक अल्फ़ाबेट ले लेता हूँ। जैसे मेरे को एक कोई भी किसी नाम का लेटर का कीचन बनाना है, तो जैसे कि अब मैं ले लेता हूँ, जैसे कि इसको बीच में लगा दूँगा और यहाँ पे मैं कोई से भी फ़ॉन्ट ले लूँगा एक दो, जैसे कोई भी एक बेहतर होते हैं। जैसे कि अब मैं थोड़ा सा जॉइंट कर दूँगा, एक बार फ़ॉन्ट देख लेता हूँ।
तो नॉर्मल सा कोई भी एक ले लूँगा मैं, जैसा कि ये तो हाई हो गया तो ये ले लेता हूँ मैं नॉर्मल। तो इसके लिए मैं थोड़ा सा फिट सेंटर में लाऊंगा और बीच में ही बड़ा कर दूंगा मैं कोने से, जैसे कि यहाँ से मैं साइड से बड़ा कर देता हूँ। तो जैसा कि ये चीज़ मैं थोड़ा सा और लेंथ कर दूंगा ताकि हमारे जो चारों कॉर्नर्स हैं वो जॉइंट हो जाए। अब इसको मैं सेंटर में ले आऊँगा, तो थोड़ा सेंटर में ले आया। तो अब इसी सभी को हम वेल्ड कर देंगे। तो वेल्ड के लिए हमने वेल्ड कर दिया सभी को। तो आप इसके अंदर एक होल डालेंगे ताकि हमारा की चेन के लिए एक होल बन जाए, कि जैसे अब डाल दिया हमने। अब इसको हमने कंबाइन कर दिया। तो अब इसके अंदर हम देखो जैसे कि ये हमारी इंग्रेविंग फ़ाइल बन गई। अगर हम काटने के लिए करते हैं तो हमें आउटलाइन ही कट होएगी। अगर एक्सपोर्ट पे करते हैं हम क्लिक, तो जैसे कि बीएमपी दिखा रहा है यहाँ पे कि बीएमपी विंडोज़ बिटमैप, एक विंडोज़ बिटमैप होता है, एक दूसरा होता है, तो आपको विंडोज़ बिटमैप लेना है, ठीक है। तो मैं यहाँ पे बीएमपी कुछ सेव कर देता हूँ बीएमपी नेम से ही। तो वहाँ पे अपना मोशन ड्रॉ software में जाऊँगा। पहले मैं इसको ओके करके सेव करके मोशन ड्रॉ software में जाऊँगा और यहाँ पे इंपोर्ट करूँगा। अब देखो एक चीज़ और करनी थी मेरे को, मैं भूल गया। देखो वैसे आपको मैं दिखा देता हूँ, इसमें डॉट्स आ रही है। अब मैं स्मूथनेस वापस से जाऊँगा एक बार, स्मूथनेस जब एक्सपोर्ट करूँगा ना तो इसकी स्मूथनेस मैं लो कर दूँगा दो सेकेंड। जैसे मैं इसी के रिप्लेस करूँगा, एक बार स्मूथनेस करके ये अब दिखाएगा आपको, ये जो दिख रहा है। अब देखो यहाँ पे डॉट्स दिख रही होगी ऊपर, तो आपको ये ज़ीरो कर दूँगा मैं, तो मैं ओके कर दूँगा। अब मैं वापस से ही एक्सपोर्ट करूँगा और इसको रिप्लेस करके ओके कर दूँगा और इसकी, इसकी जो है ये हो गई है। मैं वापस से नन कर दूँगा ताकि ये ज़ीरो हो जाए, डॉट्स नहीं आए। तो जैसा कि आप देख सकते हो हो गया है। ओके करके एक बार वापस से मैं software में जाऊंगा, यहाँ पे इंपोर्ट करूँगा फाइल। तो बीएमपी में जैसे कि अब देखो अब पूरी क्लियरिटी आ रही है फ़ोटो में, जैसे कि हमारे पिक्सल फटे नहीं हैं। तो अब मैं एक बार कट की दिखाऊंगा आपको, जैसे इसको मैं कॉपी पेस्ट करके दिखा देता हूँ। आप चाहे दो करें या तीन करें तो आपकी इंग्रेविंग अच्छे से होएगी। जैसे कि मैं पेस्ट करके दिखा देता हूँ। अब मैं इसके बाद आपको कट की दिखा देता हूँ।
तो कट के लिए हमें कुछ नहीं करना ज़्यादा, हम पहले आउटलाइन बना लेंगे या एक्सपोर्ट कर लेंगे डायरेक्टली, तो वो अपने आप कन्वर्ट हो जाती है पीएलटी में। जैसे P L T H P G L plotter file, ये आपको लेनी है इसमें कट की फ़ाइल अगर चाहिए तो। तो हम एक्सपोर्ट कर लेंगे। अगर हमने देखो यहाँ पे अपोजिट आ रही है, तो अगर हम देखो यहाँ पे हमारे उल्टी आ रही है, अगर हम यहाँ पे सीधी सेव करते हैं तो हमारे वहाँ पे अपोजिट आती है हमेशा। देखो जैसे यहाँ पे हम अब वापस से एक बार मैं दिखा देता हूँ आपको, सीधी उल्टी करके दिखा देता हूँ यहाँ पे, तो वहाँ पे हमारी अब सीधी आएगी। तो एक्सपोर्ट करता हूँ पीएलटी में, रिप्लेस करता हूँ, तो ये देखो एक्सपोर्ट करा, ओके किया। तो अब इसको हम वापस मोशी ड्रॉ के सॉफ्टवेयर में चलता हूँ, इसको डिलीट मार देता हूँ। उसी की जगह मैंने रिप्लेस किया था तो मैं उसी को ही ले लूँगा। अब देखो आपकी जो फाइल है आपकी अब करेक्ट आई है, और इसको हमेशा इंग्रेविंग से हटा के कट पे करना है जब भी कुछ काट रहे हो। तो चलिए, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें जिसने भी अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है। अगर आपको सॉफ्टवेयर की ट्रेनिंग चाहिए तो आप हमें नीचे दिए गए नंबर पे आप कांटेक्ट कर सकते हैं, व्हाट्सएप मैसेज कर सकते हैं। अगर आपको कोई भी सॉफ्टवेयर में दिक्कत आ रही है तो आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। Thank you for watching our video.